नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा, मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश, और आज तीन मुद्दों की चर्चा। मुद्दा नंबर एक, पवन खेड़ा और नेहा सिंह राठौर पर दबिश क्यों? क्या बौखला गई है मोदी सरकार? मुद्दा नंबर दो, अतिवादियों के सामने नतमस्तक क्यों है सरकारें? आखिर प्रधानमंत्री Narendra Modi चाहे मोनू मानेसर हो या Punjab के अंदर जिस तरह से अतिवादी सिर उठा रहे हैं उस पर खामोश क्यों हैं? और मुद्दा नंबर तीन, प्रधानमंत्री Narendra Modi का महिमा मंडन करने के लिए आखिर बीजेपी अध्यक्ष और विदेश मंत्री गलत बयानी क्यों कर रहे हैं? तो शुरुआत हम करना चाहेंगे हमारे पहले विषय से। पहला विषय बहुत ही नाटकीय अंदाज में, कल Congress के सबसे बड़े प्रवक्ता पवन खेड़ा को प्लेन से उतारा जाता है, असम पुलिस उन्हें गिरफ्तार कर लेती है, मगर सुप्रीम कोर्ट उन्हें बेल पर रिहा कर देती है। नेहा सिंह राठौर, जो कानपुर देहात में एक बुलडोजर घटना जिसमें दो हिंदू महिलाएं मारी जाती हैं, उस पर अपना दर्द बयां करती हैं गाकर, उनके घर पुलिस पहुंच जाती है। यह सब क्या हो रहा है? क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत करना चाहेंगे हम उर्मिलेश जी से।
अभिसार, मैं समझता हूँ कि ये जो हमले दिखाई दे रहे हैं, आपने दो का जिक्र किया बल्कि प्रमुखता से, मैं समझता हूँ कि नेहा राठौर पर हमला सृजन और साहित्य और संस्कृति पर हमला है। जहाँ तक Congress के मुखर प्रवक्ता पवन खेड़ा पर उनकी गिरफ्तारी का कदम है, वो ये बताता है कि Narendra Modi जी की अगुवाई में भारतीय जनता पार्टी शायद कॉन्फिडेंट नहीं है अपने राजनीतिक मकसद को लेकर, और स्टेट्स में, ज़्यादातर स्टेट्स में देश के वो कमज़ोर दिख रही है, कहीं ना कहीं ये बौखलाहट है।
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है, आपको बतलाना चाहूंगा कि कहीं ना कहीं गौतम अडानी के मुद्दे पर यह बात प्रधानमंत्री Narendra Modi को बुरी तरह से चुभ गई है, बीजेपी डेस्परेट हो गई है और इसी तरह से आने वाले दिनों में यह दबिश और ज्यादा गंभीर होगी, चाहे विपक्ष हो चाहे मीडिया हो। और फिर राम मंदिर का जो है उद्घाटन होने वाला है जनवरी में, ये दोनों चीजें जो है कहीं ना कहीं एक हथियार होगा। भाषा, आपके हिसाब से क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए अभिसार, मेरा बिल्कुल साफ मानना है कि जो नेहा राठौर गा रही हैं यूपी में काबा, उसी तरह से जो भाजपा ने किया उससे दिखा दिया कि भारत में ये बा, यानी भारत को किस तरह से चलाना चाहते हैं, साम दाम दंड भेद सबका पूरी बेहियाई से इस्तेमाल करके विरोध में जरा सा एक जो गाना आता है, एक राष्ट्रीय पार्टी का प्रवक्ता आप पर खाली सवाल पूछता है और आप दिखा देते हैं कि आप किस तरह से चाबी घुमाते हैं और सारी एजेंसियां दौड़ी आती हैं, किस तरह से प्लेन। ये पावर का बेशर्म प्रयोग है जो हम देख रहे हैं इस समय।
भाषा, मैं एक बात जानना चाहता हूँ कि आप किसी को प्लेन से उतार देते हैं, ये तमाम चीजें कैप्चर हो रही हैं मोबाइल के जरिए, उसकी वीडियो सामने उभर कर आ रही है, ये तमाम चीजें एक बहुत ही पब्लिक रिलेशंस डिजास्टर भी है। मगर आप देखिए मोदी सरकार को रत्ती भर भी असर नहीं पड़ता है। ऊपर से वो हेमंत बिस्व शर्मा से जब एनडीटीवी इंटरव्यू करता है तो वो कहते हैं चाहे वो हवा में हो या जमीन पर हो, उनको कर लिया जाएगा गिरफ्तार। तेलंगाना में Congress ने मेरे खिलाफ कई केसेस किए हैं। अरे भाई, आपको गिरफ्तार तो नहीं किया है।
जी।
मैं कहता हूँ उन्होंने जो कहा वो बैड टेस्ट में है, वो एक अलग मुद्दा है। मुझे लगता है वो एक राजनीतिक तंज है, मुझे यह भी लगता है वो स्लिप ऑफ टंग नहीं है, मगर उसके लिए आप गिरफ्तार कर रहे हैं।
और मुझे लगता है कि हेमंत विश्व शर्मा ने जो कहा वो बता दिया कि मोदी सरकार की नीयत क्या है। दरअसल ये पावर का इतना बेतहाशा बेलगाम प्रदर्शन पे उतर गई है सरकार कि उसे लग रहा है कि हर जगह, देखिए ये भी एक तरह से बुलडोजर चलाना हुआ कि आप पवन खेड़ा को इस तरह से गिरफ्तार करके आपने क्या एक मैसेज दिया नीचे, ये पवन खेड़ा की गिरफ्तारी नहीं है, ये हम सब लोगों के लिए एक संदेश है, क्लियर संदेश है कि बेटा अगर तुम ये करोगे, हम पे सवाल उठाओगे।
हम्म। बहुत वाजिब बात कह रही हैं आप, बिल्कुल। हम्म।
और देखिए थोड़ा सा दिल पर भी उन्होंने लिया है ना मामला, उनके प्रिय उद्योगपति जी का सवाल है जिसको बचाने की तमाम कोशिशें करने के बावजूद नहीं बचा पा रहे हैं मोदी जी, मोदी जी की सरकार।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि जब उनके प्रिय पर हमला है तब वो और ज्यादा बौखलाहट में दिखाने चाह रहे हैं।
भाषा, बहुत त्वरित मैं आपसे जानना चाहूँगा, क्या आपको लगता है कहीं ना कहीं अपने कट्टर समर्थकों को भी यह संदेश है, उन्हें खुश, उन्हें राजनीतिक मसाज देना या मैसेज देना?
जी। जी हाँ, मैसेज देना। मुझे लगता है कि इन्होंने बिल्कुल क्लियर दे दिया है कि अब इस राह पे चलना है, आप बुलडोजर हर जगह इस्तेमाल करेंगे, बुलडोजर यानी हर चीज को ध्वस्त करना, कानून की जरूरत नहीं, कुछ नहीं। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट, मैं कह रही हूँ कितनी बड़ी विडंबना है कि सुप्रीम कोर्ट पवन खेड़ा पहुँचते हैं, Congress पहुँचती है और वहाँ बोला जाता है नहीं भाई आपने जो तमाम केसेस किए हैं वो यहाँ लाएँ, उन्हें दिखाई दे रहा है क्या?
हम्म। हम्म। ठीक है,
लेकिन संदेश उन्होंने बहुत क्लियर दे दिया दो लोगों को, विरोध में जो स्वर उठा रहे हैं चाहे वो नेहा राठौर हो, पवन खेड़ा हो, मामला बराबर है।
ठीक है। हम्म। हाँ।
और दूसरा अपने भक्तगणों को कि तुम भी यही काम करो, इसी तरह से बुलडोजर चलाओ, कानून तुम्हारे साथ है।
हाँ। हाँ। भाषा ने भाषा ने उर्मिलेश यहां सुप्रीम कोर्ट का जिक्र किया। सुप्रीम कोर्ट में जो उनके एएसडी थे उन्होंने दो चीजें कही।
भाटी साहिबा,
हाँ, भाटी साहिबा, उन्होंने दो चीजें कही। उन्होंने कही कि प्रधानमंत्री के खिलाफ असंतोष पैदा करने की कोशिश। अरे भाई, ये विपक्ष का काम है, क्या बात कर रहे हैं आप? विपक्ष का काम है। दूसरा, प्रधानमंत्री के प्रति वफादारी नहीं थी। अरे वफादार विपक्ष तो बहुत दूर की बात है, वफादार देश के नागरिक को होने की जरूरत नहीं है प्रधानमंत्री के प्रति।
इस
प्रधानमंत्री खुद अपने आप को प्रधान सेवक करते हैं। आप देख रहे हैं सोच क्या है सरकार की।
ये जो ये जो पूरा माइंडसेट है अभिसार, ये बताता है कि डेमोक्रेसी में कोई यकीन न रखने वाले लोग हैं ये, चाहे ये इनके राजनीतिक लोग हों, इनके मिनिस्टर्स हों, इनके स्पोक्स पर्सन हों, या यहाँ तक कि इनके वकील हों।
हम्म।
आई मीन ये लोगों को जैसे ये प्रजा कहते, आपको आपको बहुत दिलचस्प बात बताऊं, आरएसएस और बीजेपी के जो पुराने लोग हैं वो अवाम नहीं कहते, चलो अवाम तो थोड़ा उर्दू वाला है, जनता भी नहीं कहते, पीपल भी नहीं कहते, वो प्रजा कहते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ। प्रजा कहते हैं।
मैं कई बार लोगों से पूछा और मैंने देश के उस समय के दूसरे सबसे सर्वोच्च नेता से पूछा गुजरात में एक ट्रैवल के दौरान, मैं हिंदुस्तान अखबार के एक रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे उनके साथ था दौरे में, मैं मैंने पूछा कि आप बार बार प्रजा क्यों कहते हैं, ये प्रजा और राजा का जमाना बीत गया है।
हम्म। बिल्कुल।
तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं उर्मिलेश, आप आप इसको गलत ले रहे हैं, मैं एक हमारे यहाँ प्रजा ही कहा जाता है जनता को। तो ये प्रजा को दरअसल प्रजा ही बनाए रखना चाहते हैं लोकतंत्र में भी, और अपने को राजा के रूप में देखते हैं। इसलिए राजा के प्रति वफादारी होनी चाहिए। राजा पर आप ऐसा एक भी कटाक्ष कैसे कर सकते हैं, आप तंज कैसे कर सकते हैं, उस पर कोई कोई आप व्यंग क्यों कर सकते हैं। मुझे लगता है कि इस देश में अगर हरिशंकर परसाई इस वक्त होते तो अक्सर जेल ही में रहते,
कहीं जाते जेल, कहीं
नहीं, और अभिसार,
अक्सर जेल में
जाते
मैं मैं
जाते।
जेल।
हम्म और
अभिसार मैं तो ये कहना चाहती हूँ, ये तो हिंदू एक मिनट खाली मुझे याद आई उर्मिलेश जी आपसे सुनकर, ये तो ये भी भूल जाते हैं कि आप हिंदू धर्म हिंदू धर्म चिल्लाते हैं, हिंदू धर्म में तो हम भगवान से भी लड़ाई झगड़ा करते हैं।
हम्म। हम्म।
ये ये इसकी इसकी अनगिनत मसाले हैं जहां पे आप उनको उल्हाना देते हैं,
और देखिए और देखिए
बिल्कुल।
बात तंज करते हैं।
एक और बात, ये इसमें इसमें पॉलिटिकल खेल भी बहुत है। जैसे ये जो आ, आ, लड़की है, मतलब यंग, हम तो बहुत ही आ, हम उसको बिल्कुल आ, आ, एक यंग लड़की के तौर पे ही लेते हैं।
हम्म। नेहा सिंह। हम्म हम्म हम्म।
अभी हाल में हम दोनों को एक साथ सम्मानित भी किया गया फैजाबाद में। तो बहुत तेज तरार, बहुत समझदार है।
हम्म।
और ऐसे दौर में जब भोजपुरी के साहित्य और कला में अश्लीलता का अंधड़ बह रहा है, वो इकलौती आवाज है भोजपुरी में जो राजनीतिक सामाजिक सवालों को उठा रही है।
बिल्कुल। उर्मिलेश जी, मैं मैं नेहा नहीं, मैं नेहा सिंह राठौर की अलग से बात करूंगा क्योंकि वो वो एक अलग मुद्दा है और उसका योगदान जो आप कह रहे हैं मैं आपसे बिल्कुल इत्तेफाक रखता हूं, मगर मैं जरा इसी मुद्दे को थोड़ा और आगे ले जाना चाहता हूं।
एक सेकंड, एक सेकंड, हाँ हाँ जी।
हुआ क्या कि आपने चलिए उन्हें गिरफ्तार कर लिया, मगर फिर मैं देख रहा हूं Twitter पर, Facebook पर, वहां पर 20 में से 18 ट्रेंड्स पवन खेड़ा से जुड़े हुए, कई ट्रेंड्स गौतम दास मोदी को लेकर हो रहा है। तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूं यहां पर भाषा, ये बैकफायर तो नहीं कर रहा है?
जी
क्योंकि आपने गिरफ्तारी तो कर ली मगर वो जुड़ रहा है वो नाम।
जी, तो देखिए मुझे लगता है कि आग से खेल रहे हैं।
हम्म।
दरअसल इनको भी ये देखना है कि क्या ये पठान की तरह बैकफायर करेगा या ये अपने भक्तगणों को, क्योंकि देखिए अब ये संदेश नीचे ले जाएंगे।
हम्म।
और हमें और आपको ये भी सोचना जरूरी है अभिसार कि इनका जो गुब्बारा था ना, अच्छे दिन वाला, विकास वाला, वह सब गौतम अडानी जी का जो खुलासा हुआ है उसके बाद वो गुब्बारे में छेद हो गया है, वो नीचे उतर रहा है।
हम्म। बिल्कुल। हाँ।
अब भक्तगणों को एनर्जाइज करने के लिए ये सारे ड्रामेबाजी, ये सारे शोशेबाजी और ये कि छप्पन इंच की सरकार है, हम किसी को भी निपटा सकते हैं।
एनर्जाइज करने के लिए मैं हाँ। मैं मैं आपको एक बात बताऊं भाषा, मैं आपको एक बात बताऊं, अभी कई राज्यों में चुनाव होने वाला है। मैं आज आपके सामने एक दावे के साथ बात कह रहा हूं, इसकी चर्चा हम तब करेंगे जब यह बात चरितार्थ होगी। मैं दावे के साथ कह सकता हूं, प्रधानमंत्री Narendra Modi अब आने वाली चुनावी रैलीज में कहेंगे कि देखो ये मेरे पिता को जो है गाली देते रहते हैं, मगर अगर गाली देते रहते हैं, अगर हम उसे गाली माने तो आप तो गिरफ्तार भी कर रहे हैं साहब, आप तो गिरफ्तार भी कर रहे हैं। ऐसा तो नहीं है कि आप विक्टिम हैं, नहीं, एक राजनीतिक तंज को आप कितनी आगे तक ले गए।
और देखिए,
और चलिए मैं मैं जरा थोड़ा विषय परिवर्तन करता हूं। नेहा सिंह राठौर की हम बात करते हैं, और आप उसका जिक्र भी कर रहे थे। एक लड़की, जैसे आपने कितनी अच्छी बात कही, वो लड़की भोजपुरी भाषा और भोजपुरी भाषा से जुड़े साहित्य को स्वच्छ करना चाहती है, उसका ये योगदान है। और तभी वो रवि किसनवा और मनोज तिवारी
रिंकिया रिंक,
मनोज तिवारी,
के खिलाफ उसकी, हाँ, रिंकिया के पापा वालों के साथ जंग भी जारी है उसकी।
रिंकिया के पापा वाले।
वो लड़की है, उसके पीछे कोई राजनीतिक पार्टी नहीं है, अकेली अभी अभी उसकी शादी हुई है।
शादी अभी हुई है।
आप उसके फ्लैट पर पुलिस भेजते हैं, ये किस किस्म की क्रूरता है?
देखिए अभिसार, मैं वही कह रहा था कि उसको मैं निजी तौर पे भी पहले नहीं जानता था, लेकिन हाल के दिनों में हमारी मुलाकात हुई, मुझे बहुत अच्छा लगा कि इतनी, मैं चकित हूँ कि वो किसी यूनिवर्सिटी में उस तरह से, जेएनयू में, दिल्ली यूनिवर्सिटी में, Tata institute of social sciences में ऐसी जगह नहीं पड़ी है, बहुत साधारण ढंग से आगे बढ़ी है।
हम्म।
और उसके रूपक, उसके बिंब, उसके प्रतीक, उसके, उसकी, उसके, उसके गानों के, वो स्वयं गाने लिखती है, स्वयं गाती है, कमाल का है और इतनी प्रतिभाशाली है। मुझे लगता है कि उसकी प्रतिभा से डर रहे हैं लोग। और दूसरी बात कि अभी उसने गाने में जो श्रृंखला जो है यूपी में काबा, उस, उस नई सीरीज में उसने सवाल उठा दिया कानपुर का, उसमें श्रीमती दीक्षित और सुश्री दीक्षित दो, मतलब माँ और बेटी दोनों, आ, दोनों की मौत हो गई बुलडोजर अभियान में।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
अब ऐसी स्थिति में मुझे लगता है कि इतना ज़्यादा उसमें फोर्स है उसके गाने में, और गली गली घर घर वो गाया जा रहा है Uttar Pradesh के उस इलाके में वो गाना, तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं जो योगी सरकार है और जो पार्टी पूरी की पूरी भारतीय जनता पार्टी है, वो दहशत में है कि इस, इसी तरह से ये गाने गाती रही तो लोग जो है राजनीतिक दलों के, क्योंकि विपक्ष बहुत बुरा है वहाँ, विपक्ष Uttar Pradesh में बिल्कुल नाकारा है, तो ऐसी स्थिति में इसके गानों से लोग आह्लादित हो जाएंगे, लोग आंदोलित हो जाएंगे, क्योंकि वो पहले मुसलमानों तक केवल मामला था बुलडोजर का, अब ये हिंदू, अपर कास्ट हिंदू,
हम्म। हम्म। हाँ। ठीक है। हम्म। हम्म। हिंदू ब्राह्मण महिलाएं,
और और देखिए हाँ नहीं और देखिए
ब्राह्मण महिला, तो
हाँ
और देखिए मज़ेदार
इससे,
हाँ ठीक है, ठीक है,
बात है।
इससे मोबिलाइजेशन
ओके,
जी जी।
जो है मुझे लगता है कि बीजेपी के खिलाफ हो सकता है, ये डर है।
हाँ।
और देखिए हम जो लगातार बोलते रहे हैं अभिसार कि सवाल सिर्फ़ मुसलमानों का नहीं है। यहाँ पर सवाल यह है कि हिंदुओं के खिलाफ भी ये सरकार उतनी ही क्रूर है। जब मामला उसकी अपनी रक्षा के लिए आता है तब नेहा सिंह राठौर हिंदू मुसलमान नहीं दिखाई देता उनको।
हम्म। बिल्कुल।
जब उनको बुलडोजर चलाना होता है तो सामने दलित महिला का घर है या ब्राह्मण महिला का घर है, ये नहीं दिखाई देता उनको। तो यहाँ पर एक संदेश बहुत क्लियर है कि हम जब दीपिका पादुकोण को निशाने पे ले सकते हैं, हम बाकी लोगों को निशाने पे ले सकते हैं, तो नेहा सिंह राठौर को निशाने पे लेने का मतलब बहुत साफ है कि विरोध में उठा कोई स्वर और जिस तरह की लोकप्रियता और यंग, आप देखिए फॉलोअर्स यंगस्टर्स हैं सारे, नौजवान जो उनके भक्तगण हैं, उनके भक्तगणों का भी वही दायरा है।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
तो यहाँ पे एक क्लियर संदेश उन्होंने भेज दिया कि हम, और अब देखिएगा आप ये पूरी रणनीति बनेगी कि उनकी विचारधारा क्या है।
हम्म।
जो नोटिस दिया वो बहुत ध्यान से लोगों को पढ़ने की जरूरत है।
हम्म।
उसमें जो चीजें लिखी गई हैं वो बता रही हैं कि भारतीय लोकतंत्र में कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ पहुँच गया है।
हम्म बिल्कुल। मैं एक बतलाना चाहूँगा बात कि आक्रोश कहाँ होना चाहिए? नेहा के शब्दों पर आक्रोश होना चाहिए या वो जो बुलडोजर चला है जिसके चलते दो जानें चली गई? आप देख रहे हैं सरकार की प्राथमिकता क्या है? मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ कि किस प्रशासनिक अधिकारी पर कार्रवाई हुई है? मेरे ख्याल से, मेरे ख्याल से तो किसी भी प्रशासनिक अधिकारी पर कार्रवाई अब तक नहीं हुई है। दो जानें चली गई, ये कैसा रामराज्य मैं समझना चाहता हूँ। और आप कार्रवाई उस पर कर रहे हो, उस लड़की पर कर रहे हैं जो अपना आक्रोश उसके जरिए जतला रही है, जो अपने आप में कितनी बड़ी त्रासदी है।
बिल्कुल, और और सबसे बड़ी बात यह है कि एक ऐसे प्रदेश में जिसको लेकर ये बहुत कॉन्फिडेंट हैं कि ये 80 सीटों वाला जो प्रदेश है लोकसभा का, लोकसभा में ये उनको सबसे अधिक सीटें देगा।
हम्म
तो अगर आम लोगों में राजनीतिक जो विपक्ष है उसके नाकारापन के बावजूद अगर आक्रोश खड़ा हो जाता है जनता जनता का, तो मैं समझता हूं कि ये इनके लिए बहुत महंगा पड़ेगा।
हाँ ठीक है, चलिए
इसीलिए ये टारगेट पर है, डिफाइन किया है।
और रामराज को भी डिफाइन कर दिया है, मुझे लगता है योगी जी ने डिफाइन कर दिया है कि उनका रामराज इस तरह का है जहां नेहा सिंह राठौर की एंट्री नहीं हो सकती है।
मैं हम्म मैं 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 अब अगले विषय की तरफ रुख करता हूं। मैं एक छोटी सी मिसाल आप दोनों को दे जाता हूं। कविवर कुमार विश्वास ने एक सम्मेलन में यह कह दिया कि जो वामपंथी होते हैं वो कुपड़ होते हैं और आरएसएस वाले या संघी जो होते हैं वो अनपढ़ होते हैं। अब उसको लेकर जो बवाल हुआ, कविवर इस कदर हिल गए कि उन्हें माफी मांगनी पड़ी, क्योंकि उन्हें भी डर सता रहा था कि इसका क्या परिणाम हो सकता है।
<laughs> हाँ, वामपंथियों से तो उनको डर नहीं है, लेकिन जो कुप्पड़ है।
हाँ, कोई डर नहीं है, नहीं नहीं नहीं, वामपंथियों से डर नहीं है आपको।
अनपढ़ जो है,
मैं आपको बतला दूँ कि कुमार विश्वास ने अरविंद केजरीवाल के बारे में क्या-क्या नहीं कहा, Rahul Gandhi का क्या-क्या मजाक नहीं उड़ाया। उन्होंने सिर्फ अनपढ़ कहा था, वो भी अपने एक जो उनके साथ काम करता है व्यक्ति। और देखिए क्या बौखला गया, ये डर है, ये डर है। देखिए, हाँ, 2014 से पहले यही जो कवि हुआ करते थे, सड़क पर उतरते थे, निर्भया की आवाज उठाते थे, आज खामोश हैं।
ये चाहते हैं कि सारे लोग इसी तरह से डर में आ जाएं।
आज बिल्किस बानो के ऊपर इनका मुंह नहीं खुलता है और इस तरह से कांप जाते हैं। चलिए दूसरे मुद्दे का हम रुख करते हैं। दूसरा मुद्दा बहुत ही गंभीर है, अतिवादियों के सामने नतमस्तक सरकारें। हो क्या रहा है दोस्तों, मोनू मानेसर का नाम Rajasthan Police की एफआईआर में नहीं है। खुलेआम उनके समर्थक सड़क पर जो हैं प्रदर्शन कर रहे हैं, यह भी कह रहे हैं कि हम किसी भी आरोपी पर कार्रवाई नहीं होने देंगे। उधर Punjab में क्या हो रहा है? Punjab में यह हो रहा है कि वारिस Punjab दे से जुड़े अमृतपाल सिंह पुलिस थाने के सामने पहुँचते हैं, बैरिकेड्स तोड़ देते हैं, पुलिस को नतमस्तक होना पड़ता है। क्यों? क्योंकि उनके एक समर्थक जेल में थे, उन्हें छुड़ाने के लिए सख्त बवाल। सरकारें पूरी तरह से नतमस्तक हैं और प्रधानमंत्री खामोश। क्या है इस मुद्दे का पंच? भाषा बताएँ।
अभिसार, मुझे लगता है कि ये जो अतिवादी हैं, चाहे मोनू मानेसर हो या Punjab में जो हंगामा चल रहा है, यह सब भारतीय जनता पार्टी के लिए संजीवनी बूटी का काम करते हैं, क्योंकि इस बहाने तमाम और मुद्दों से दिमाग डाइवर्ट करके सिर्फ एक हिंसक उग्र भीड़ को वो लोग पैदा करते हैं जो ना सोचती है ना समझती है और देश के कानून को धता बताते हुए लगातार चैलेंज देती है दूसरे राज्य की पुलिस को और बताती है कि हम ही इस देश को चला रहे हैं। और ये बहुत बड़े खतरे की घंटी है कि अतिवादियों पर मोदी जी साइलेंट होकर समर्थन दे रहे हैं। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है भाषा कि अगर नागरिकों को इस तरह से बार बार गाली दी जाएगी, और नागरिकों से मेरा मतलब माइनॉरिटीज हों, और अतिवादियों को संरक्षण दिया जाएगा सामान्य तौर पर, औपचारिक तौर पर, तो यही हालात पैदा होंगे और हम देश को एक बहुत ही मुश्किल हालात की तरफ ढकेल रहे हैं। देश इसकी कीमत जो है वो चुकाएगा। अभी भी वक्त है, सुधर जाओ, प्रधानमंत्री सामने आए, एक स्टेट्समैन का परिचय दिए। मगर ये सिर्फ मेरी राय है, मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ होने वाला है। उर्मिलेश जी, इस मुद्दे पर आपका क्या पंच है?
देखिए, दो लाइन में कहूँगा कि पहली बात तो यह है कि Punjab की जो घटना है एक बहुत ही खतरनाक मंजर की तरफ मुझे लगता है कि संकेत है इस ये कि आखिर ये रिवाइवल ऑफ मिलिटेंसी जिसको कह रहे हैं लोग, माने मिलिटेंसी का फिर से उभरना, ये कहाँ से हो रहा है, इसके पीछे कौन शक्तियां हैं। 2022 में ये आता है दुबई से आदमी, इसके बाद ये अचानक दीप संधू का वारिस बन जाता है। तो एक तो ये कि इसके बारे में कौन सी एजेंसी देश की खोजबीन करेगी, और दूसरी जो बात कहना चाहूँगा कि आपने हरियाणा का जिक्र किया, आपने Punjab का जिक्र किया, यूपी का भी जिक्र हम लोगों ने अभी किया था। आखिर जंगल राज यहाँ कब आएगा? यहाँ जंगल राज दिखाई नहीं देता, केवल जंगल राज बिहार, झारखंड और अन्य स्टेट्स में ही दिखाई देता है मीडिया को।
मोनू मानेसर वो शख्स है भाषा जिसकी फोटो आप अमित शाह के साथ देखते हैं, स्वर्गीय अरुण जेटली के साथ देखते हैं, अनुराग ठाकुर के साथ देखते हैं, बड़े बड़े पुलिस अधिकारियों के साथ। वो बंदा सिविल डिफेंस टीम का भी हिस्सा है। वो व्यक्ति के ढेरों वीडियोस हैं जहां वो अवैध तरीके से, गैर कानूनी तरीके से चेज कर रहा है गाड़ियों की। वो ये भी कह रहा है मैं काट दूंगा, जला दूंगा। ये वक्त ये उसके खुद के वीडियोस हैं।
ये उसके खुद वीडियोस हैं, हम्म, जो खुद उसने डाल रखे हैं।
हाँ, और ऐसे व्यक्ति को संरक्षण। अब आप हरियाणा पुलिस को क्या ब्लेम करेंगे? Rajasthan Police ने उसके उसको वांछित की लिस्ट से ही हटा दिया है।
जी, हम्म।
मतलब राजनीति से इस कदर डर गई हमारी पॉलिटिकल पार्टीज कि वो लोग एक्शन लेने को तैयार नहीं है।
और देखिए, इसमें सबसे शर्मनाक मुद्दा ये है कि ये शख्स जिसकी बात हम आप सारे उर्मिलेश जी हम सब लोग लगातार कर रहे हैं, सारा ये वाला मीडिया कर रहा है, जो सब कुछ पब्लिक डोमेन में है, और वहाँ पर जो सभा होती है, जो वहाँ पंचायत होती है, उसके स्वर सुनिए, देख के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, लगता है कि कौन सा तालिबानी दौर आ गया है जहाँ पे आप बात कर रहे हैं कि अगर वो पुलिस आई तो आएगी तो अपने पैरों पर, लेकिन जाएगी अपने पैरों पे नहीं।
हम्म। हम्म।
ये जो धमकियाँ हैं, ये जो एक बर्बर राज की तरफ वापसी है कि हम जो हैं, और ये वही भारतीय जनता पार्टी है जिसका ए, अध्यक्ष मेघालय में कहता है कि हम बीफ खाते हैं और यहाँ पर बीफ के नाम पर वो हत्याएँ करते हैं, हम भूल जाते हैं, और वो लगातार एक के बाद एक इंटरव्यू देते हैं।
हम्म। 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 वो वो नारा है ना कि बीफ यहाँ तो मम्मी है मगर वहाँ मम्मी यम्मी है।
यानी ये साबित करे, हाँ। यम्मी है।
हाँ।
तो मैं कह रही हूँ कि ये जो पूरा का पूरा दोहरा मापदंड है, ये एक एस्टैब्लिश करने की तरफ बढ़ रहा है 2024 में कि हम धीरे धीरे भारत को कॉन्स्टिट्यूशन रहेगा, सुप्रीम कोर्ट रहेगा, सब कुछ रहेगा, लेकिन शासन इन उपद्रवियों का, इन बलात्कारियों का, इस पूरी मानसिकता का रहेगा जो हथियार सरेआम दौड़ाते हुए कहीं भी जा सकते हैं। मेरा मानना है कहीं भी जा सकते हैं वो।
हम्म। ठीक है, Punjab का का सवाल मैं करूँगा, मगर उससे पहले मैं एक थोड़ा व्यापक सवाल पूछना चाहता हूँ। Punjab में भी जो हो रहा है, मोनू मानेसर तो खैर एक एक मिसाल है, यह हम पूरे देश में किसी ना किसी स्वरूप में देख रहे हैं और बहुत जरूरी है कि केंद्रीय तौर पर इस मुद्दे को संबोधित किया जाए। मगर अफसोस की बात है कि भारतीय जनता पार्टी इन मुद्दों के जरिए एक चुनावी फायदा देख रहा है। तो ऐसे में अगर मैं आशावादी होता हूँ कि प्रधानमंत्री इस मुद्दे को संबोधित करें, तो मेरा आशावादी की तो कोई जमीन ही होने की कोई जमीन ही नहीं है। कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री Narendra Modi जो एक पॉलिटिकल शख्सियत भी हैं, इन घटनाओं के जरिए बीजेपी को फायदा होते देखते हैं।
नहीं, आप देखिए, आप वाकई अगर ऐसा सोचते हैं तो आपको निराश होना पड़ेगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने प्रयोग जो किए हैं पिछले तीस एक सालों में, वो अव्यवस्था, अराजकता, हिंसा और दंगे, ये जहाँ भी जहाँ भी इस तरह से चीज़ें उभरी हैं उससे राजनीतिक तौर पे उसको फ़ायदा हुआ है।
हम्म। हम्म।
आप गुजरात का प्रयोग ले लीजिए, आप मध्य प्रदेश का ले लीजिए, आप Uttar Pradesh का ले लीजिए।
हम्म।
आपको याद है प्रेमी प्रेमिकाओं को पार्कों में जिस तरह से चुनाव से पहले 2017 के चुनाव से पहले मारने पीटने का अभियान चलाया गया था, वो भूला नहीं है।
हम्म हम्म।
उस वक्त अखिलेश यादव की सरकार थी, रोक नहीं पा रही थी और संगठित ताकत लगा दी गई थी कि जिस पार्क में भी लड़की लड़कियों को देखो, पीटो मारो, इस तरह का।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा बजरंग दल ने, मैं नाम लेकर कहना चाहता हूं, ये वही दल है जो उड़ीसा में ईसाई पादरी, आई मीन वो वो स्वयं
हम्म। ग्राम स्टेन्स।
ग्राम
और उनके जी और उनके बच्चों को जला करके मार डाला गया और महिमा मंडित किया गया था।
हम्म।
इसके अलावा इस दल के लोगों ने Uttar Pradesh से लेकर असम तक पूरे देश में जो हालात पैदा किए हैं, क्या आप समझते हैं कि तालिबान जिसकी चर्चा हम दूर से करते हैं, ऐसा लगता है कि वो पता नहीं कौन भूत हैं, क्या ये इनको हम किस रूप में पेंट
हम्म। आप जो कह रहे हैं उस पर मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ।
जी
आपने गुजरात का जिक्र किया, तो सवाल मेरा आपसे ये कि क्या कहीं ना कहीं राजस्थान और हरियाणा, खासकर हरियाणा के मेवात के जरिए भारतीय जनता पार्टी को ऐसा अवसर दिखाई दे रहा है जहाँ वो गुजरात मॉडल को
या
इन दो राज्यों में स्थापित कर दे जो कि सांप्रदायिक तौर पर बहुत संवेदनशील हैं।
या काफ़ी हद तक समानता है, लेकिन इसमें दोनों में एक गुणात्मक फ़र्क भी है। फ़र्क यह है कि गुजरात में एक इंडस्ट्रियल समाज था काफ़ी हद तक ऊपर से, और अंदर से बहुत ही दकियानुसी भी समाज है वहाँ का।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन हरियाणा में अगर आप देखिए, खासकर हरियाणा की बात मैं कर रहा हूँ, ये एग्रेरियन इकॉनमी यहाँ पर है, इसके बावजूद की इंडस्ट्रीज़ काफ़ी हैं कुछ एक हलकों में।
हम्म।
यहाँ पर खाप पंचायतें हैं, पिछड़े हुए दिमाग के लोग हैं और एग्जैक्टली मैं मैं वही मैं मैं वहीं आ रहा था कि ये नगर पंचायतों के ज़रिए, खाप पंचायतों के ज़रिए, किसानों के ज़रिए गो रक्षा की जो बात को केंद्रीय वस्तु बना करके और एक इमोशनलाइज किया जा रहा है कि भाई, जबकि किसान आमतौर पे अपनी गाय को, अपने बछड़े को, अपने बैल को, अपनी भैंस को पसंद करते हैं, प्यार करते हैं, लेकिन उसमें एक पॉलिटिकल विषैला कंटेंट ये डाला जा रहा है और इस तरह से विस्फोटक स्थिति पैदा की जा रही है।
मगर वो भी माकूल ज़मीन है इन चीज़ों के लिए, बहुत माकूल ज़मीन है। हम्म हम्म। ठीक है। हाँ। हम्म। ठीक है।
जिस आदमी का आप नाम ले रहे हैं, क्या नाम है, मानेसर,
माने सर।
मोनू मानेसर मोनू यादव है, मोहित यादव है।
मोनू मानेसर, ये उन, हाँ उनको, या वो गोरक्षक जो दल का वो नेता है, वो भी इस ऐसे ही सबाल्टर्न समुदायों से आता है।
ठीक है। ठीक है।
और मजे की बात है
नहीं देखिए
ओके।
कि एक तरह से मोबिलाइजेशन करने की कोशिश
एक हाँ जी।
हाँ हाँ।
की जा रही है कि एग्रेरियन जो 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 कम्युनिटीज है उनको मोबिलाइज कर लिया
हाँ।
मैं देखिए
जाए।
एक बहुत अहम बात कही आपने हाँ।
इसमें एक चीज एक एक चीज मुझे जो बहुत साफ दिखाई दे रही है और जो लोगों को भी देखना बहुत जरूरी है कि हरियाणा में ये प्रयोग क्यों? क्योंकि खट्टर बुरी तरह से विफल आ, सरकार पेश कर चुके हैं, उनके खिलाफ बहुत विरोध है और हमें भूलना नहीं चाहिए कि पिछले एक महीने के भीतर जितने प्रोटेस्ट हुए हैं, जो सरकारी कर्मचारियों के भी प्रोटेस्ट हुए ओल्ड पेंशन स्कीम को लागू करने पर, उस पर कितना बर्बर हमला हुआ, नौजवान वहां आंदोलन करने वाले हैं, आंगनबाड़ी वहां पे सड़क पर उतरे हुए, इन सबको डाइवर्ट करते हुए एक जो हम बात बेरोजगारी की करते हैं, देखिए रोजगार वो मोनू मानेसर जैसे लोगों को देते हैं, गौ रक्षक वाला पूरा का पूरा जो प्रयोग है वह दरअसल नौजवानों को हिंसक उग्र बनाने के साथ साथ एक मिलिटेंट मिलिशिया में जिसको आप फंड करते हैं, पैसा है अभी सर, हम भारतीय नागरिकों का पैसा इन यूथ को इस तरह से हिंसक बनाने में खर्च किया जा रहा है।
हम्म। हम्म। मैं, ठीक है। ठीक है। हम्म। यही यही वजह है कि उस सिविल डिफेंस,
और एक खबर ए, ए,
एक मिलिशिया है ये,
नहीं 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 नहीं, नहीं एक मिनट एक मिनट। यही वजह है कि वो सिविल डिफेंस टीम का, मगर मैं जिस मुद्दे पर बहुत ही त्वरित रिएक्शन आप दोनों से चाहूँगा ताकि मैं अपने तीसरे मुद्दे का रुख करूँ, वो है Punjab. Punjab में क्या हालात भगवंत सिंह मान के हाथ से निकल गई है? अमृतपाल सिंह नाम के शख्स का रहस्यमय तरीके से सामने आना, वो व्यक्ति जो दुबई में बसा हुआ था, वो व्यक्ति <clears throat> जिसके बारे में कहा जाता है वो अतिवादी है, और उस, जब उसकी ताजपोशी हुई थी दीप सिंह सिद्धू के बाद उस संस्था को लेकर, वो ताजपोशी भिंडरनवाला के गाँव में हुई थी।
गांव में हुई थी,
कुछ लोग ये भी कहते हैं कि ये सिख तो थे मगर शायद इनके केश नहीं थे, मौना सिख जिसे कहते हैं वो थे, मगर फिर इनका एक प्रवेश होता है।
मोना थे, हम्म।
क्या भगवंत सिंह मान इस हालात से नहीं जूझ पा रही है या रहस्य और गहरा है?
देखिए अभिसार, मैं पिछले दिनों बाई चांस Punjab में था और चार पाँच दिन मैंने Punjab में मैं घूमा और बिल्कुल किसी किसी आग्रह पूर्वाग्रह के मैंने कोशिश की जानने की कि भगवंत सिंह मान की सरकार काम कैसा कर रही है।
हम्म हम्म
लोगों ने मैंने अनेक क्षेत्र में अनेक वर्ग और अनेक समुदायों के लोगों से मेरी बात हुई, सबने कहा कि निजी तौर पे वो बहुत अच्छे आदमी हैं, कंपैरेटिवली ऑनेस्ट भी हैं, ऐसा लोगों ने कहा।
हम्म।
लेकिन कहा कि वो सरकार नहीं चला पा रहे हैं, वो गवर्नेंस उनको नहीं आती है, क्योंकि इसके पहले उनकी कोई प्रशासनिक ट्रेनिंग नहीं है, वो Punjab को ठीक से संभाल, तीनों क्षेत्रों को संभाल नहीं पा रहे हैं, और उनकी पार्टी का जो चुनाव अभियान था वो ऑल ऑफ सडन जीत की तरफ चला गया, कोई बेस नहीं है, नीचे कोई और है, ऊपर कोई और है।
हम्म। ठीक है। हम्म। ठीक है। हाँ। हाँ।
इसके अलावा
यानी कि वो गवर्नेंस की कमी जो है वो दिखाई दे रही है इस घटना के थ्रू।
जी जी जी।
त्वरित रिएक्शन आपका।
बिल्कुल।
मेरा मेरा बिल्कुल साफ मानना है कि ये जो पूरा घटनाक्रम है यह किसे पॉलिटिकल फायदा पहुंचा रहा है।
हम्म।
मैं यहाँ इस मन से कहना चाहूंगी, यह भारतीय जनता पार्टी के भविष्य के लिए एक आधार मुहैया करा रहा है, क्योंकि अगर ये सेपरेटिस्ट या ये अतिवादी ट्रेंड बढ़ेगा, निश्चित तौर पर आप लिख लीजिए अभिसार, इससे भारतीय जनता पार्टी को फायदा होगा। और जिस तरह से पंपिंग मैंने इनकी देखी है, किसान आंदोलन में देखी है, उससे बहुत साफ है कि ये एक प्लान्ड स्कीम के तहत आए हैं, ये अपने आप इनका उभार नहीं हुआ है।
ठीक है। ठीक है।
इससे पॉलिटिकल फायदा निश्चित तौर पर आम आदमी पार्टी और Congress को तो नहीं मिलने वाला।
चलिए अब हम रुख करेंगे अपने तीसरे मुद्दे का, मोदी सरकार के दो बड़े चेहरे। अध्यक्ष महोदय, जी हां, जेपी नड्डा साहब कहते हैं कि रूस यूक्रेन युद्ध को मोदी ने रुकवाया और बाईस हजार विद्यार्थियों को वहां से निकलवाया। बार बार इस झूठ को दोहराया नड्डा साहब। और फिर विदेश मंत्री इंटरव्यू देते हैं एएनआई को, जिसमें वो कई मुद्दों पर गलत बयानी करते हैं। वो ये भी कहते हैं कि किस तरह से चीन हमारे सामने एक बड़ी इकोनॉमी है, हम छोटी इकोनॉमी, हम उनसे कैसे भिड़ें, यानी कि जो लाल आंख वाली बातें सब जो है पीछे चले गई। और यह कहना कि बीबीसी में हिम्मत नहीं है उन्नीस सौ चौरासी को लेकर डॉक्यूमेंट्री बनाना, जबकि बीबीसी ने बाकायदा बनाई हुई है। ये हमारे विदेश मंत्री हैं जिन्हें Congress अब तक का सबसे नाकाम विदेश मंत्री बताती है। क्या है इस मुद्दे का पंच? भाषा आप बताएं।
अभिसार, बहुत साफ दिखाई दे रहा है कि धीरे धीरे जिस तरह से विश्व गुरु का जो गुब्बारा बिल्डअप किया गया था वो जिस तरह से कम हो रहा है, जिस तरह से अंतर्राष्ट्रीय छवि पर सवाल उठ रहे हैं, उसमें मुझे लगता है कि मोदी सरकार और इन तमाम लोगों ने सीधे सीधे मुद्दा बना रखा है कि हम देश की राजनीति जब झूठ पे चला सकते हैं तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भी झूठ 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 को पंप करके लगातार एक दुष्प्रचार जो होता है, और यहां पर दुष्प्रचार तथ्यों को तोड़ मरोड़ के पेश किया जा रहा है, यानी अंतर्राष्ट्रीय मंच पर इस तरह से ड्रामा करके वो कोशिश कर रहे हैं कि विश्व गुरु की जो गुब्बारा बढ़ा है उसे दोबारा से ठीक किया जाए। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच बहुत सरल है, सीधा है। कहीं ना कहीं पार्टी के तमाम नेता प्रधानमंत्री Narendra Modi के उस बयान का अनुसरण कर रहे हैं, झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो, हर बार झूठ बोलो। उर्मिलेश जी, क्या है इस मुद्दे पर आपका पंच?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है ऑफिसर कि भारतीय जनता पार्टी आ, वो कागज़ की पार्टी अब रह गई है। उसके संगठन, उसके मुखिया, उसके सर्वे सर्वा, उसके ईश्वर सिर्फ मोदी जी हैं। और मोदी जी स्वयं कहते हैं पार्लियामेंट में एक अकेला, तो इसका मतलब यह है कि जितने इस पार्टी के पदाधिकारी हैं और संगठन के जितने लोग हैं वो सिर्फ और सिर्फ मोदी जी को एक व्यक्ति के रूप में, एक राजा के रूप में, एक ईश्वर के रूप में महिमा मंडित करने में लगे हैं, क्योंकि उनके संगठन की शक्ति जो है ऐसा लगता है कि अब उनके लिए काम नहीं कर पा रही है। एक ही व्यक्ति में उनको भरोसा है।
नड्डा साहब मेरे ख्याल से एक जर्मनी के एक बहुत ही महान व्यक्ति थे जो कहते थे कि एक झूठ को इतनी बार दोहराओ, इतनी बार दोहराओ कि वो सच साबित हो जाए।
जी।
नड्डा साहब जो हैं ये हर चुनाव में दोहराते हैं इस झूठ को, हर बार। मतलब कोई इनसे सवाल भी नहीं करता है कि नड्डा साहब ये आप झूठ क्यों बोल रहे हैं। वो झूठ जिसका खंडन विदेश मंत्रालय कह, कह चुका कर चुका है और कह चुका है कि भाई अगर हम दस दिन के लिए रुकवा सकते थे तो हम हमेशा के लिए नहीं रुकवा सकते, या क्या हम फिर से फिर से शुरुआत कर दें?
आगे भी चल जाता। हम्म मतलब मुझे लगता है कि देखिए ये जो बातचीत है नड्डा जी ने जो कहा है वो बहुत ध्यान से पढ़िए तो बहुत क्लियर हो जाता है कि वो ये बताना चाहते हैं कि इससे पहले कि जितने प्रधानमंत्री थे उन्होंने कुछ नहीं किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
दरअसल यहाँ पे डर जो है मोदी सरकार को वो ये है कि जिस तरह से इंदिरा गांधी या नेहरू की जो अंतर्राष्ट्रीय छवि रही है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन का नेतृत्व किया, मैं कह रही हूँ कि अपने इतिहास पर ही अगर आप गोली चलाएँगे नड्डा जी तो कैसे भविष्य उज्जवल होगा? नहीं उज्जवल हो पाएगा।
हम्म।
और यहाँ पर दोनों ही जो लोग हैं वो चीन को तो गायब ही कर देते हैं अभी सर, उनकी हिम्मत ही नहीं होती कि चीन पे वो सवाल उठा सके, चीन पर बात कर सके।
बिल्कुल हाँ। भाषा ठीक है, वो चीन चीन वाले मुद्दे पर मैं सवाल पूछना चाहता हूं। उर्मिलेश जी, कितनी बड़ी बात कह दी विदेश मंत्री ने जब उनसे सवाल पूछा गया चाइना के ऊपर कि एक बड़ी इकोनॉमी के सामने हम छोटी इकोनॉमी कहां ठहरते हैं, इतनी बड़ी बात, यानी कि कहां बात होती थी लाल आंख दिखाने की, और आपने ये बात औपचारिक तौर पर कह दी। आप कल्पना कीजिए यही बात Congress ने कही होती, Congress किसी विदेश मंत्री ने कही होती तो उसके बारे में क्या-क्या नहीं कह दिया जाता। आपने सेना का अपमान किया, मैं तो कहता हूं इसमें आपने कहीं ना कहीं हमारी जो पूरी व्यवस्था का अपमान किया, यह कहते हुए कि हम छोटी इकोनॉमी, हम कुछ मुकाबला नहीं कर सकते।
और पाकिस्तान पर सवाल होता तो क्या वो कहते, आप कल्पना कर सकते हैं।
हाँ।
तो चाइना पर जब सवाल है तो उन्होंने ये कह दिया, अपनी असहायता जाहिर की। और दूसरी बात यह है कि विदेश मंत्री, देखिए नड्डा साहब ने जो कुछ कहा मोदी जी के लिए, मैं थोड़ी देर के लिए उसको मान सकता हूं कि भाई चलो पॉलिटिकल पार्टी के अध्यक्ष हैं और सब कुछ सर्वे सर्वा मोदी जी उनके हैं, जिताने हराने सब कुछ के, तो वो तो कहेंगे ही।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन ये पढ़े लिखे व्यक्ति माने जाते हैं, ये माना जाता है कि दुनिया के तमाम देशों में ये एम्बेसडर रहे और
हाँ,
डिप्लोमेट रहे
चाइना के बारे में तो कहते हैं कि सबसे लंबे समय तक सर्विंग एम्बेसडर मैं रहा हूं।
जहां उनकी मुख्यमंत्री Narendra Modi से मुलाकात हुई थी, बताया जाता है।
पहली मुलाकात हुई थी आई थिंक 2011 में मुलाकात हुई थी।
हम्म।
खैर उस मुलाकात पर मैं नहीं जाऊंगा कि उसमें क्या क्या है क्योंकि खुलासा नहीं किया उन्होंने। लेकिन मेरा ये कहना है कि जयशंकर साहब पढ़े लिखे व्यक्ति है, इतने सारे देशों में रह चुके हैं, वाशिंगटन डीसी में भी वो रहे हैं, तो क्या उनको एक एक आलोचनात्मक रवैया या कम से कम समालोचनात्मक रवैया इन पाँच वर्षों का नहीं अपनाना चाहिए था? वो जिस तरह से बोलते हैं ऐसा लगता है कि कोई आरएसएस का एक्टिविस्ट बोल रहा है कोई विश्व हिंदू परिषद का एक्टिविस्ट बोल रहा है कहीं अपनी सरकार में कोई कमी नहीं दिखते सवाल तो अच्छे नहीं पूछे गए हैं लेकिन उन सवालों के जवाब में अच्छी टिप्पणियाँ वो कर सकते थे।
हम्म। हम्म।
जैसे वो कह सकते थे कि भाई जिस तरह से गोरक्षा के नाम पर जिस तरह से और बहुत सारी सेक्टेरियन इश्यूज को लेकर अब जैसे वैलेंटाइन डे इस पर ही जिस तरह की चीज़ें होती हैं वो मोदी जी नहीं चाहते।
हम्म। हाँ। ठीक है। हम्म।
यही कह सकते थे मोदी जी नहीं चाहते हम लोग नहीं
हाँ।
अरे
नहीं मुझे आप जानते हैं एक
चाहते।
उर्मिलेश जी उनको रहना भी
लेकिन वो
मिनट मैं हाँ।
तो था। उर्मिलेश जी आप तो अगर ऐसा ऐसा जरा सा भी बोलते तो कैसे विदेश मंत्री रह पाते?
लेकिन वो डिफेंड वो तो वो लगातार डिफेंड किए जा रहे हैं। नहीं एक खतरा यह है कि भारत की जो वैदेशिक जो इमेज है वो सबसे अधिक क्षतिग्रस्त हो रही है भाषा तो इन्हीं कारणों से हो रही है।
हम्म। हाँ।
ये जो हिंसक लोग हैं जो भारतीय जनता पार्टी द्वारा पैटर्नाइज्ड हैं इसीलिए उनको बोलना चाहिए था।
नहीं मैं आप जानते हैं सबसे बड़ी सबसे बड़ी हास्यास्पद बात यह है विदेश मंत्री ये कहते हैं कि बीबीसी डॉक्यूमेंट्री के ज़रिए भारत की अतिवादी छवि पेश करने की कोशिश की जा रही है। और यहाँ जो आप अतिवादी तत्वों को संरक्षण देते हैं उसका क्या?
उस उसका कोई नहीं।
उसकी ढेरों मिसालें हैं। मुझे लगता है एक खुन्नस के ज़रिए सिर्फ़ इसलिए कि आपको फॉरेन सेक्रेटरी मनमोहन सिंह सरकार ने ही नहीं बनाया उस चीज़ को लेकर फिर आपकी बौखलाहट हर जगह दिखाई देती है और फिर आपकी ज्ञान की कमी आपकी बौखलाहट आपके जवाबों में नज़र आती है हर मुद्दे पर।
जी और मुझे लग रहा था कि अभिसार जब मैंने सोचा कि इन्होंने इंटरव्यू दिया है आया कि कम से कम जो डैमेज हुई है इंटरनेशनल बिरादरी में मोदी सरकार की बीबीसी बैन के बाद उसे कुछ तो ठीक करेंगे कुछ तो एक इंटेलेक्चुअल लेवल देंगे।
हाँ। हम्म। हम्म।
लेकिन यहाँ देखिए कि इन्होंने ये बताया कि एक मंत्री को बने रहने के लिए क्या कुछ करना पड़ता है ये अगर इस लिहाज से अगर ये लेंस हमारे पास है और तब इनका आप पूरा इंटरव्यू सुनिए और उसमें सबसे बड़ी हास्यास्पद बात यह है कि इन्होंने खुद ही को कॉन्ट्रैक्ट कर दिया।
हम्म। बिल्कुल।
जो राजनाथ सिंह और बाकी लोग चीन पर बोलते रहे हैं यहाँ तो आपने बता दिया जी हम बोल ही नहीं पा रहे क्योंकि हम तो इतने छोटे हैं वो तो इतने बड़े हैं।
हाँ। छोटे इकोनॉमी है वो बहुत बड़े हैं।
तो मुझे लग रहा है कि सारा का सारा जो मोदी जी का विश्व गुरु वाला पूरी इमेज थी उसे काउंटर किया। लेकिन उर्मिलेश जी मैं आपकी बात से सहमत नहीं हूँ। नड्डा जी का बार बार झूठ बोलना मुझे लगता है यूक्रेन युद्ध जिस क्रिटिकल जंक्चर पर है वहाँ पर बार बार झूठ बोलना एक शोभा नहीं एक मुझे लगता है कि बहुत गलत मैसेज देता है कि आप अपने कैडर को करने के लिए आपने जो नहीं किया इतने लोग मारे जा रहे हैं युद्ध चल रहा है विभीषिका सामने है और उसमें आप लगातार ये झूठ बोल रहे हैं ताकि आपके अपना कैडर झूठ पर ही ज़िंदा रहे।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। ठीक है।
बेसिकली झूठ पे ज़िंदा रहने का तंत्र ये नीचे तक दे रहे हैं।
ठीक है। मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि अपने इंटरव्यू में विदेश मंत्री ने अपने पिता का ज़िक्र किया कि किस तरह से इंदिरा गांधी ने उन्हें डिफेंस सेक्रेटरी नहीं बनने दिया। उन्होंने ये भी कहा कि राजीव गांधी आए तो उनके पिता के जो जूनियर थे उन्हें जो है प्रमोट कर दिया गया। मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि उनके पिता ने ही गुजरात दंगों पर लेख लिखा था और कहा था जिस तरह से गुजरात दंगे हुए वो अधर्म है और असुरों को, असुर शब्द इस्तेमाल किया था उन्होंने गुजरात शासकों के लिए 2002 के।
असुर को हाँ शब्द।
तो ये उनके अपने पिता के शब्द हैं, वो अपने पिता के शब्दों को भी याद कर लें। बहुत त्वरित 20 सेकंड में टिप्पणी, उससे ज्यादा नहीं।
हाँ देखिए देखिए अभिसार, मैं सुब्रमण्यम स्वामी सुब्रमण्यम साहब साहब को, सुब्रमण्यम साहब से मिला, बातचीत हुई मेरी है, खासकर करगिल के बाद जब कमेटी बनी थी उस वक्त, और उन्होंने कई बार संवाददाताओं से लंबी लंबी बातें की हैं, बहुत अच्छे व्यक्ति थे, निजी तौर पे उनको ऑनेस्ट ब्यूरोक्रेट के तौर पे देखा गया है, इसमें कोई दो राय नहीं, but as far as ideological perspective is concern, मैं एक दावे के साथ कह सकता हूं विद ऑल फैक्ट्स कि वो एक राइट विंगर थे और भारतीय जनता पार्टी को बाद के दिनों में सूट करते थे, इसीलिए वाजपेयी सरकार ने कई अन्य लोगों के रहते हुए भी उन्हीं को करगिल कमेटी का वो बनाया, चेयरमैन बनाया, अध्यक्ष बनाया।
के सुब्रमण्यम। हम्म हम्म हम्म
जहां तक असुर का शब्द है, देखिए वो जिस सेंस में उन्होंने कहा, हो सकता है कि उनका अर्थ वो रहा हो, लेकिन असुर शब्द, असुर शब्द आपत्तिजनक है।
हम्म नहीं नहीं, वो लेख मैंने पढ़ा है, बहुत सीधा है। हाँ।
ये आमतौर पे देश की जो उत्पीड़ित समुदाय हैं उनके लिए हिंदू धर्म ग्रंथों में है,
हम्म चलिए, वो वो एक अलग मुद्दा है, वो
नहीं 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 लेकिन
तो असुर शब्द
अलग मुद्दा है। हम हमें हम
लेकिन ये ये बहुत अहम है
गलत है।
नहीं नहीं, वो अलग मुद्दा है बिल्कुल।
कि ये अहम बात है कि उस समय जो ये लेख लिखा वो लेख बहुत क्रिटिकल है और वो लेख बहुत क्रिटिकल मोदी सरकार पर है जो उस समय वहाँ पर शासन कर रहे थे
हाँ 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 चलिए चलिए
मैं शब्द पर
गुजरात में।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का।
जा रहा हूं, वो गलत शब्द।
इंडिया की बात में बस इतना ही। भाषा और उर्मिलेश और मुझे अभिसार शर्मा को अनुमति दीजिए। नमस्कार।